हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये हमारे पास है marble cutter एंकर कंपनी का। दोस्तों कभी कभी हमारा ये कैप ख़राब हो जाता है और ये कभी खुलता नहीं है तो इसको हमको तोड़ना पड़ता है। और कभी कभी दोस्तों हमारा ये कार्बन होल्डर भी ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कार्बन होल्डर को चेंज करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम कार्बन कैप को खोल लेंगे। अगर दोस्तों आपका कैप नहीं खुल रहा तो आप कैप को तोड़ सकते हैं। तो दोस्तों वो मार्केट में मिल जाएगा आपको। तो उसके बाद दोस्तों हम दोनों कैप को खोल लेंगे और कार्बन को निकाल लेंगे। फिर दोस्तों इसमें तीन स्क्रू लगे हैं तो उसको हम खोल लेंगे दोस्तों। दोस्तों अभी हमारा आर्मेचर बाहर निकल चुका है। अब हम दोस्तों इसमें ये पीछे जाली लगी होती है तो दोस्तों इसको हम खोल लेंगे। दोस्तों इसको ये हमारा खुल गया है जाली, तो इस जाली को दोस्तों हटा देंगे। फिर उसके बाद दोस्तों कार्बन होल्डर में स्प्रिंग लगी होती है तो उसको हम निकाल देंगे दोस्तों। स्प्रिंग निकल जाएगा तो हमारा कार्बन होल्डर आसानी से निकल जाएगा बाहर। तो हम दोस्तों स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम दोनों स्प्रिंग को निकाल देंगे। जब हमारा दोस्तों दोनों स्प्रिंग निकल जाएगा तो हम एक सॉफ्ट ले लेंगे। दोस्तों ये हमारे पास है हैमर की बीट, तो पतली वाली, जो कि हमारा कार्बन होल्डर के अंदर चला जाता है। तो ये दोस्तों हम ये कार्बन होल्डर के अंदर लगाए हैं तो हमारा वो दूसरा वाला कार्बन होल्डर में टच है, तो उसको हम दोस्तों हम मारेंगे तो हथौड़ी, तो हमारे ये दूसरा साइड का कार्बन होल्डर निकलेगा। दोस्तों हमारा ये दूसरा साइड का कार्बन होल्डर निकल गया है। तो दोस्तों ये हमारा यहाँ से कार्बन होल्डर निकल गया है। तो दोस्तों इसको हम अलग रख लेंगे। अब हम दोस्तों हम दूसरा कार्बन होल्डर को निकालेंगे। तो दोस्तों दूसरा साइड को हम घुमा देंगे और इधर से हम दोस्तों हथौड़ी से सॉफ्ट पर मार देंगे तो ये हमारा कार्बन होल्डर निकल आएगा बाहर। दोस्तों हमारा ये अभी कार्बन होल्डर निकल चुका है। अब हम दोस्तों इसको फिर लगा देंगे कार्बन होल्डर। दोस्तों देख लीजिए ये हमारा कार्बन होल्डर ऐसे ही लगेगा। इसको आप दोस्तों घुमाइएगा नहीं, ऐसे ही रख जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों हम हथौड़ी से मार देंगे या हाथ से दबा देंगे तो ये हमारा आसानी से फिट हो जाएगा। ऐसे ही दोस्तों हम दूसरा भी कार्बन होल्डर लगा देंगे। दोस्तों अगर आपका कार्बन होल्डर ढीला हो जाता है तो आप इसमें दोस्तों थोड़ा सा फेविक्विक डाल दीजिए तो ये हमारा कार्बन होल्डर बाहर नहीं निकलेगा। फिर दोस्तों हम इसका स्प्रिंग लगा देंगे कार्बन होल्डर में। फिर दोस्तों दोनों फिंगर से हम इसको कार्बन होल्डर का स्प्रिंग को लगाएंगे दोस्तों। दोस्तों थोड़ा सा अगर आप पहली बार कर रहे होंगे तो इसमें से थोड़ा सा आपको मुश्किल पड़ सकती है। दोस्तों अगर आप दूसरी बार करेंगे तो आसानी होगी आपको।
दोस्तों ये C M four S A model की मशीन है, इसमें तो आसानी होगी लगाने में। दोस्तों अगर आपको एस बी होगा तो उसमें थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो उसमें दोस्तों दोनों स्क्रू ड्राइवर की मदद से हमको लगाना पड़ता है। अब दोस्तों इसमें हम आर्मेचर लगाकर इसको हम फिट कर देंगे। दोस्तों अब हमारा ये फिट हो गया है। अब हम दोस्तों इसमें कार्बन लगा देंगे, उसके बाद कैप लगाकर इसको हम फिट कर देंगे। दोस्तों ये हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम आपको चला कर दिखाते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर सेट कर देना। दोस्तों अगर आपकी मशीन स्पार्क कर रहा है और कार्बन जल्दी ख़त्म हो जा रहा है तो आप हमारी ये वीडियो देख सकते हैं।